हेलो दोस्तों, तो आज हम लोग बात करने वाले हैं white label atm और brown label atm के बारे में। बेसिकली जो हम लोग जानते हैं वो दो ही तरह के एटीएम जानते हैं, एक तो white label atm और दूसरा brown label atm. होने को और भी होते हैं जिसमें orange label ATM, pink label ATM और ग्रीन लेबल एटीएम होते हैं, जिसमें ग्रीन लेबल एग्रीकल्चर को रिपोर्ट करता है, पिंक लेबल वुमेन्स के लिए होते हैं और ऑरेंज लेबल ई कॉमर्स के लिए होते हैं। ये सब चीज़ें हैं, पर बेसिकली हमारा जो मोटो है आज के वीडियो का वो है white label atm और brown label atm का। तो चलिए हम लोग जानते हैं कि white label atm क्या होता है। White label atm ऐसे एटीएम होते हैं जो बैंक के अलावा जितने भी एजेंसी होते हैं वो उस एटीएम को इंस्टॉल करते हैं और उस एटीएम को इंस्टॉल करने के लिए वो किसी भी बैंक का नाम नहीं डालते हैं, वो अपने नाम से इंस्टॉल करते हैं। जैसे कि इंडिया में सबसे पहले प्राइवेट एटीएम जो हुआ था, जिसको कि white label atm बोलते हैं, वो टाटा इंडिकेज ने किया था और उसके बाद Muthoot finance, Hitachi, BTI payments private limited, जिसे आप india 1 atm के नाम से जानते हैं, इस तरह की बहुत सारी कंपनियां इसमें आई। प्राइवेट एटीएम का बेसिकली काम ये होता है कि वो अपना एक प्रेमिसेस जो है वो भाड़े पे लेती हैं, वहाँ वो अपना हार्डवेयर, it means कि एटीएम मशीन का इंस्टॉलेशन करती है, सॉफ्टवेयर का इंस्टॉलेशन करती है, यानी कि एक प्रॉपर सेटअप जो एटीएम्स का होता है वो इंस्टॉल करते हैं और उसको रन करते हैं। उसके पीछे जितने भी मैकेनिज्म, जितने भी एम्प्लॉय, जितने भी मैनेजमेंट में जितने भी सर्विसेज लगते हैं वो सारे वो प्राइवेट सेक्टर ही करते हैं जिन्होंने उस एटीएम को इंस्टॉल किया था। जैसे कि मान लेते हैं कि हम एग्जाम्पल के लिए बीटीआई पेमेंट्स प्राइवेट लिमिटेड को लेते हैं, जिनका कि india 1 atm है। तो वो क्या करते हैं कि वो प्रेमिसेस को भाड़े पे लेते हैं और वहाँ अपना पूरा सेटअप इंस्टॉल करते हैं और उनके कैश मैनेजमेंट को भी वही देखते हैं और सॉफ्टवेयर के मैनेजमेंट को भी देखते हैं और इस तरह से वहाँ कंपनी जो है अपना एटीएम रन करती है। तो प्राइवेट एटीएम्स यानी white label atm को लाने के पीछे जो आरबीआई का सबसे बड़ा रीजन था वो ये था कि आरबीआई चाह रही थी कि गांव-गांव में हर एक जगह एटीएम्स जो है वो इंस्टॉल हो सके और लोगों को इसकी सुविधा मिल सके, इसीलिए white label atm का कॉन्सेप्ट लाया गया। क्योंकि बैंक जो था हर जगह अपना एटीएम स्वेच्छा से खोल नहीं पा रहा था, उसके पीछे जो इंफ्रास्ट्रक्चर के कॉस्टिंग थे और जो मेन पावर थी वो बैंक को जो है वो मैनेज नहीं कर पा रही थी। तो इसीलिए प्राइवेट एटीएम्स का कॉन्सेप्ट आया और ये बहुत अच्छे से चल रहा है।
अगर हम इंडिया वन यानी कि BTI payments private limited की बात करेंगे तो अभी पूरे ऑल ओवर इंडिया में 8000 प्लस एटीएम इंस्टॉल्ड हैं, जिसमें से कि 1200 plus ATM only for Bihar जैसे राज्य में ही इंस्टॉल है। तो आप समझ रहे हैं कि ये छोटे से छोटे राज्य में भी ज़्यादा से ज़्यादा एटीएम इंस्टॉल कर कर ज़्यादा से ज़्यादा इनकम जनरेट कर रहे हैं। तो आप बहुत लोगों का क्वेश्चन था कि सर ये white label atm फिर कमाते कैसे हैं? तो बेसिकली आप समझ सकते हैं एग्जाम्पल के तौर पे अगर एक व्यक्ति ब्रांच में जाके अपने पैसे को विड्रॉ करता है जिसमें उसे कोई भी एक्स्ट्रा चार्ज नहीं देने पड़ते हैं, तो उस पैसे को अगर विड्रॉ करता है तो उसके ऊपर जो बैंक को चार्जेज आते हैं वो 35 टू 50 रुपीज़ के आसपास आते हैं पर व्यक्ति, क्योंकि उसमें उनका रूम, एम्प्लॉय, हर एक चीज़, मैनेजमेंट, इलेक्ट्रिसिटी बिल, ये सारा कुछ इंक्लूड होके पर व्यक्ति जो आता है वो 35 टू 50 रुपीज़ के आसपास पड़ता है। लेकिन अगर वही white label atm वाले उस पैसे को कस्टमर को बाहर उनके घर के आसपास ही दे देते हैं तो बैंक उसके ऊपर में अब कुछ सर्टेन चार्जेज उस white label atm वाले को देती है। तो इसमें कस्टमर को ये फ़ायदा होता है कि उनका तो कोई चार्ज नहीं करता, जो उनको आरबीआई ने दिया हुआ है कि आपका पाँच ट्रांजैक्शंस फ्री हैं, अब तक वही मिल रहे थे, अभी कर दिया गया है कि चार ट्रांजैक्शन ही आपके फ्री हैं, तो चार ट्रांजैक्शन तक कोई भी चार्जेज कस्टमर को नहीं लगता है। चार ट्रांजैक्शन के बाद जो भी चार्जेज बैंक उसमें वसूलती है कस्टमर से वो लगता है। एटीएम्स कोई भी चार्ज नहीं वसूलती है, क्योंकि एटीएम जो होता है वो पैसा ब्रांच से लेता है। इट मीन्स कि जिस बैंक के कार्ड होल्डर वहाँ आते हैं उस बैंक से वो पैसा लेता है। तो आपको फ्री की जो देते हैं वो आपको बैंक देते हैं कि आप किसी भी एटीएम से, चाहे आप white label atm से निकालें या किसी भी एटीएम से निकालें, तो आपको कोई चार्ज नहीं देना पड़ेगा। इसी तरह जो है white label ATM income generate करती है। और जो अब जानते हैं हम लोग कि brown label atm क्या होता है। बेसिकली brown label atm ये होता है कि इसमें भी कंपनियां जो होती है वो प्राइवेट कंपनियां ही होती है, पर इसमें वो जो लोगो यूज करती है वो खुद का लोगो नहीं यूज कर करके वो ब्रांच का लोगो यूज करता है। तो ब्रांच का लोगो यूज करने से क्या होता है कि वहाँ बैंकिंग सेक्टर में जैसे कि अगर कोई स्टेट बैंक और पंजाब नेशनल बैंक को जो एटीएम लगाने थे अपने कस्टमर को अपने अट्रैक्ट करने के लिए, अपने ब्रांच में खींचने के लिए, वो टारगेट brown label ATM में कंप्लीट हो जाता है। इससे बैंक को फ़ायदा होता है, कम मैन पावर और कम सुविधा में ही वो प्राइवेट कंपनी के साथ काम करवा सकती है और उसे एक सर्टेन कमीशन दे करके। तो इससे बैंक का अपना खुद का मार्केटिंग भी हो जाता है और उसका जो है जो काम कस्टमर है वो भी बाहर ही पैसा वो भी ले सकते हैं। तो Brown label ATM जो है वो भी पूरी तरह से प्राइवेट एटीएम यानी white label atm की तरह ही इंस्टॉल होते हैं। वहाँ पे जो उनका चार्जेज होता है, जो रूम रेंट होता है या जो भी चीज़ें होती है वो सारा हैंडल जो करता है वो brown label atm जो प्राइवेट कंपनी एजेंसियां हैं वो करती है। और उसमें जो है बैंक्स जैसे कि State Bank, Punjab National Bank जो भी हैं वो अपना लोगो लगाते हैं, जिसमें वो अपने कस्टमर को फ़ायदा देते हैं उस एटीएम में कि उनके कस्टमर जब निकाले तो उससे कोई भी चार्जेज ना लिया जाए। प्लस वो कुछ सर्टेन इनकम उस प्राइवेट एटीएम वाले को भी देते हैं जिससे कि ये तालमेल बना रह सके। और इसमें क्या होता है कि कस्टमर का भी फ़ायदा हो जाता है और जो बैंक को भी फ़ायदा हो जाता है और वो जो प्राइवेट एजेंसियां हैं उनको भी फ़ायदा हो जाता है। तो बेसिकली यही दो टाइप के एटीएम्स चलन में हैं। आगे हम लोग जानेंगे कि white label atm में बहुत लोग पूछते हैं कि सर ये white label atm में क्या हम खुद का इन्वेस्टमेंट करके कुछ इनकम जनरेट कर सकते हैं? तो जी हाँ, आप कर सकते हैं। उसमें हर एक कंपनी का अलग-अलग जो है क्राइटेरिया है, उसको आप पूरा करेंगे। आप खुद के जगह पे या फिर आप रेंट पे जगह लेकर के आप वहाँ इंस्टॉल करवा सकते हैं और आपको पर ट्रांजैक्शन कमीशन मिलेगा। तो इसके बारे में विस्तार से जानने के लिए मैं एक अलग से एक वीडियो बनाऊंगा, पर आप ये समझ लें बेसिकली आपके जानकारी के लिए कि अगर आप white label ATM अपने यहाँ इंस्टॉल कराते हैं या आप कहीं जगह भाड़े पे लेके आप इंस्टॉल करवाते हैं जिससे कि आप प्रॉफिट इनकम जनरेट करना चाहते हैं, वहाँ आपका एक इन्वेस्टमेंट होता है, उसके ऊपर 35 टू 40% आरओआई निकल कर आती है। यानी कि अगर आप मान के चलें कि 25 टू 30,000 रुपीज़ पर मंथ आप इनकम जनरेट कर सकते हैं वहाँ से। तो ये बिजनेस अभी बहुत अच्छे से चल रहा है। अगर आपके पास सुविधाएं हैं, आपके ब्रांच आपको कैश देने के लिए रेडी है, तो ये जस्ट लाइक ए CSP आप इसमें काम कर सकते हैं। तो इसी तरह से white label ATM और brown label ATM काम करता है। अगर आप हमारे इस वीडियो पे ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करेंगे और अगर आप जानना चाहते हैं कि white label ATM में कौन-कौन सी कंपनियां हैं वो जो कितने इन्वेस्टमेंट पे कितना कमीशन देती है, तो उसके लिए हमारा सेपरेट वीडियो आएगा जिसमें मैं आपको विस्तार से इन सभी के बारे में बताऊंगा। तो अब आप बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा और आपको क्या-क्या जानकारी चाहिए सारे कमेंट बॉक्स में बताएं, ताकि मैं इसी तरह के बैंकिंग रिलेटेड सारे वीडियो आपके लिए लाता रहूं। तो आप कमेंट ज़रूर करें और शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इसकी जानकारी मिल सके। Thank you, thank you very much.